ये जो पौधा आप देख रहे हो इसको श्वेत उग्रगंधा कहते हैं। एक बार और सुने, श्वेत उग्रगंधा इसका संस्कृत नाम है और हम इसके कुछ आयुर्वेद प्रयोग आप लोगों को बता रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। इनके पत्तों को पीस करके दांतों में आ, मलने से दांत में जो दर्द होता है उसका निवारण करता है। और जिसको पानी के समान दस्त हो रहा है तो इनका क्वाथ बना करके पीने मात्र से जो आपका पानी जैसा दस्त है उसको ठीक करता है। अगर किसी के पेट में कीड़ा पड़ गया हो, कीड़ा हो गया हो, तो इनके बीज का चूर्ण शक्कर मिला करके सेवन करने से आपके जो पेट में जो कृमि है उसको नाश करता है। इसके साथ में पे, पेट पेट दर्द में, पेट अगर दर्द कर रहा हो तो इसके बीज का तेल बतासा में डालकर खाने मात्र से आपके जो पेट का दर्द है उसको यह ठीक करता है। बवासीर पर इनका प्रयोग बीज का बीज का चूर्ण मिश्री मिलाकर सेवन करने से आपके बवासीर को भी आराम पहुंचाता है। और इसके साथ जिसको वात रोग हो गया हो, वात पीड़ित हो, तो इनके पत्तों का फांड बना करके लगभग पंद्रह मिलीग्राम की मात्रा में इसको पीने से आपकी कैसा भी वात प्रकोप हो उसको निवारण करता है। यह आयुर्वेद की एक और अच्छी औषधि मानी गई है, तो आप इसका प्रयोग कीजिए। इस श्वेत उग्रगंधा का घाव हो गया हो तो इनके पत्तों तथा बीज को पीस करके घाव में लगाने से घाव भर जाता है। और इनके साथ में इनका पत्तों का क्वाथ बना करके घाव को धोने से घाव की शुद्धिकरण होती है और घाव जल्दी भर भर जाता है। इसके साथ में आप लोग और क्या कहें, जैसे बुखार में इनके पत्तों का रस का सेवन करने से बुखार का भी निदान होकर रोगी को आरोग्य लाभ प्रदान करती है यह। और विषम ज्वर में इनका पत्ता का क्वाथ बनाकर पीने से भी विषम ज्वर ज्वर है जो मलेरिया कहते हैं, उस मलेरिया को यह ठीक करता है। तो इस तरह से आप इनका प्रयोग कर सकते हो। शीत ज्वर में भी इसका पत्ता रस में मकोई का रस मिला करके पाँव के नीचे लगाने से, तलवे में लगाने से ठंड युक्त जो शीत का जो ज्वर है उसको निवारण करता है। इस तरह से इसका प्रयोग करिए। और अगर सिर में दर्द हो रहा हो तो इनके बीज को पीसकर मस्तिष्क पर लेप करने से सर का दर्द का निवारण करता है। और जैसे अर्ध कपारी हो, अर्ध कपारी मन जैसा जैसा सूर्य चढ़ता है वैसा वैसा दर्द खूब होता है शरीर में, तो उस दर्द को मिटाने के लिए, और जैसे सूर्य भगवान जैसे जैसे आ, डूबने को जाए वैसे वैसा सर का दर्द आराम होता है। तो इसके लिए उपाय है इनके पत्तों का रस का नस्य लेने से अर्धकपारी का निवारण होता है। इसके साथ प्रतिशय रोग में इनका पत्ता रस को दो दो बूंद नाक में डालना चाहिए, इससे आपके प्रतिशय जो रोग हैं उनको भी निवारण करता है। कृमिकर्ण रोग में इनका जड़ का रसवरस निकालिए, सौंठ, मरीच और पिपली मिला करके इनको कपड़े से छान करके दो दो बूंद कान में डालने से कान के कीड़े का नाश करता है। और आँख दर्द में इनके पत्तों को पीस करके पुलिस्टी आंखों पर बांधने से उसकी लालिमा, समान और सूजन का भी निवारण करता है यह औषधि। तो आप इसका देख लीजिए, और यह बहुत दुर्लभता से मुझे मिला और आज बना रहा हूँ इस श्वेत उग्रगंधा का पौधा। गलगंड रोग में इनका लहसुन के साथ पीस करके गले पर लगाने से, लेप करने से स्राव होकर के जो गलगंड रोग है, घेंघा रोग है, उसका निवारण करता है। दांत दर्द में, दांत दर्द में इसके पत्तों को पीस करके भी आप मंजन की तरह कर सकते हो और इनके आयुर्वेद में आप प्रयोग कर सकते हो। बहुत लोगों को हमने देखा है कि अत्यंत मूत्र त्याग होता है, मूत्र ज़्यादा आता है, तब इनके बीज को गुड़ और अजवाइन मिला करके सेवन करने मात्र से आप में बहुत अधिक मात्रा में जो मूत्र आपको आता है उसको निवारण करता है। इस श्वेत, श्वेत उग्रगंधा का प्रयोग कीजिएगा और लाभ पाइए। हम अपनी वीडियो को यही समाप्त करते हैं। हरिओम, नमस्कार।